जिया और अभिषेक में बातचीत बंद हो चुकी थी दोस्तों, और jiya shankar अभिषेक से नाराज भी थी। अभिषेक ने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में इस बात का खुलासा किया है। चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का Bollywood Spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो abhishek malhan का कहना है कि जिया को मैंने हमेशा समझाया है कि कोई भी चीज होती है उसे अपने ऊपर लेने की जरूरत नहीं होती, लेकिन सोशल मीडिया पे कमेंट सेक्शन में कुछ चीजें थी जो उसने अपने ऊपर ली और उसका हमेशा की तरह एक इम्पल्सिव रिएक्शन जो है देखने को मिलता है। उसने वो चीजें मुझे टेक्स्ट की, मैंने उसको समझाया कि तुम्हारे लिए नहीं है, लेकिन उसके बावजूद उसने कुछ पोस्ट किया और उसने वो पोस्ट किए और उसके बाद जो है फिर से हमारी दो तीन दिन बात नहीं हुई और मैंने ही उसको टेक्स्ट किया। उसके बाद वो समझ गई कि नहीं, उसे इस तरीके का रिएक्शन नहीं देना चाहिए था। मैंने उसे समझाया कि ये तेरे लिए नहीं है और हर चीज़ को अपने ऊपर लेने की ज़रूरत नहीं होती। हाल फिलहाल दोस्तों वो टीवी एक्टर्स वर्सेस यूट्यूबर्स की चीज़ें हुई थी और यहाँ पर जो है फिलहाल अभिषेक ने एक इंटरव्यू में ही कहा था कि भाई हर टीवी एक्टर अब अपना एक व्लॉगिंग चैनल बनाकर बैठ गया है, लेकिन कभी जो है ये यूट्यूबर्स को कुछ भी नहीं समझते थे। बिग बॉस के घर के अंदर तो कुछ भी नहीं समझा जाता था हमें, तो अच्छा ये यूट्यूबर है, बड़ा ही लाइटली लिया जाता था। तो यहाँ पर जो इस तरीके की चीजें, अब अभिषेक का कहना है कि जिया अपने ऊपर ले लेती हैं और फिर भी उसके बावजूद भी उन्होंने जिया को समझाया और दो तीन दिन उनकी बातचीत नहीं हुई थी कुछ मैटर्स को लेके जो भी सोशल मीडिया पर चल रहे थे, लेकिन उसके बाद फिर से बातचीत होना शुरू हो गई एंड सब ठीक है। आप सभी को क्या है इस पर कहना कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।